Hello friends, आज हम लोग मोस्ट important preposition के बारे में डिस्कस करेंगे जो कि हर कॉम्पिटिटिव एग्जाम में बार बार पूछे जाते हैं। फ्रेंड्स, यहाँ पर आज वन से लेकर ट्वेंटी तक मैं क्वेश्चन आंसर लेकर आया हूँ जो कि बहुत ही इंपॉर्टेंट है। फ्रेंड्स, आप लोग मेरे साथ साथ क्वेश्चन आंसर करने की कोशिश करेंगे और लास्ट में आप लोगों को बीस में से कितना नंबर मिला है कमेंट कर कर ज़रूर बताएंगे। फर्स्ट क्वेश्चन है, put the book dash the table. Put the book dash the table. Book को कहाँ पर रखने के लिए बोला है? Put the book on the table, on the table. तो यहाँ पर जो सही आंसर हो जाएगा वो होगा ऑन द टेबल। नेक्स्ट है, the man is dash the tree. The man is dash the tree. Man कहाँ पर बैठा है? पेड़ के कहाँ पर बैठा है? ऑन की अबव की इन की under. The man is under the tree. तो यहाँ पर सही जो आंसर हो जाएगा वो होगा under the tree. My father is dash the room. My father is dash the room. My father room के कहाँ पर है? ऑन, विथ, इनटू की in. My father is in the room. My father घर के अंदर है, इसलिए इन हो जाएगा यहाँ पर सही आंसर। नेक्स्ट है, the cat jumped dash the table. The cat jumped dash the table. Jumped dash क्या हो जाएगा? ऑफ, इन, इनटू की अगेंस्ट। जो बिल्ली है वो टेबल से जंप किया है, ये बोलने की यहाँ पर कोशिश कर रहे हैं। तो टेबल से जंप करने के लिए सही preposition क्या हो जाएगा? यहाँ पर सही preposition हो जाएगा off. The cat jumped off the table. Next है, I am fond dash sweets. आप लोग हमेशा याद रखेंगे फॉन्ड के साथ मैक्सिमम मोस्टली जो preposition होता है वो होता है ऑफ, ओ एफ, ऑफ। तो I am fond of sweets, मैं मिठाई पसंद करता हूँ। तो यहाँ पर जो फॉन्ड है, फॉन्ड के साथ यहाँ पर O F, of single F वाला जो वर्ड है वो यहाँ पर हो जाएगा I am fond sweets, मतलब मैं मिठाई पसंद करता हूँ। The books are dash the shelves. The books are dash the shelves. यहाँ पर ये जो क्वेश्चन है ये लगभग क्वेश्चन नंबर वन के साथ मिलता है। The book dash the table, यहाँ पर भी लिखा है the books are dash the shelves. यहाँ पर टेबल था, यहाँ पर शेल्व्स था, बाकी एक ही है। तो द बुक्स आर क्या हो जाएगा? तो फिर यहाँ पर answer on the shelves, books are on the shelves. Next है, Rocky is leaning dash the wall. Rocky is leaning, leaning मतलब क्या? मतलब यहाँ पर लिखा है Rocky is leaning dash the wall, मतलब दीवार के साथ वो घिसक कर खड़ा है। तो रॉकी इज लीनिंग, लीनिंग क्या? दीवार के साथ क्या? यहाँ पर हो जाएगा सही आंसर क्या हो जाएगा? Leaning against the wall, against the wall हो जाएगा। तो यहाँ पर जो सही आंसर हो जाएगा वो हो जाएगा against. Rocky is leaning against the wall.
नेक्स्ट है I purchased 1 kilogram of meat dash the butcher, मतलब मैं खरीदा 1 किलोग्राम मीट, मीट मतलब होता है कि गोश्त, तो 1 किलोग्राम मीट खरीदने के लिए मैं क्या किया, एक खरीद, एक किलोग्राम मीट मैं खरीदा डैश द बुचर, बुचर मतलब होता है कि जो मीट, जो मीट बेचता है, तो मीट बेचने वाले से मैं 1 किलोग्राम मीट खरीदा, तो यहाँ पर क्या हो जाएगा, from the butcher, from the butcher, तो सही आंसर हो जाएगा फ्रॉम। नेक्स्ट है Sanat went dash school dash me, यहाँ पर दो ब्लैंक है, तो फर्स्ट जो सही आंसर हो जाएगा वो होगा Sanat went to school, Sanat went to school dash me, किसके साथ, विथ मी, मेरे साथ, तो इसलिए यहाँ पर हो जाएगा विथ मी। तो फर्स्ट जो होगा ब्लैंक में वो होगा यहाँ पर टू और यहाँ पर सेकंड में होगा विथ, तो सही जो सेंटेंस हो जाएगा वो होगा Sanat went to school with me. Next है we went dash the auditorium to watch the film, हम लोग ऑडिटोरियम के अंदर गए थे वॉच the film मतलब फिल्म देखने के लिए, तो मैं, हम लोग यहाँ पर ऑलरेडी वहाँ पर मौजूद नहीं थे, हम लोग गए थे, तो मतलब क्या, मतलब इन टू हो जाएगा यहाँ पर। हमेशा याद रखना कि आप लोग जब बाहर से अंदर घुसेंगे तो यहाँ पर इन टू ही हो जाता है हमेशा। तो we went dash the auditorium to watch the film, we went into the auditorium to watch the film. Next है, नेक्स्ट 11 नंबर जो है वो है, एक second, he has become angry dash me, he has become angry dash me, तो यहाँ पर सही आंसर क्या हो जाएगा, he has become angry of me कि टू मी कि अगेंस्ट मी कि विथ मी, तो ही हैज बिकम एंग्री, वो एंग्री हो गए थे क्या, with me, dash me, with me मतलब मेरे साथ, मतलब मुझे, मेरे ऊपर वो लोग या वो एंग्री मतलब गुस्सा हो गए थे, ठीक है। नेक्स्ट है he is annoyed dash my conduct, he is annoyed dash my conduct with at from over, he is annoyed at my conduct, at my conduct. The budget, sorry, the bridge is dash a broad river, the bridge is dash a broad river, तो यहाँ पर क्या हो जाएगा, the bridge is across, across a broad river. Next है The work was done dash haste, the work has, the work was done dash haste, जो काम था वो खत्म हो गया था जल्दी जल्दी। तो यहाँ पर सही आंसर क्या हो जाएगा? इन, अक्रॉस, ओवर की विथ। यहाँ पर जो सही आंसर हो जाएगा वो हो जाएगा in haste. The work was done in haste. Next है he has not yet recovered dash his illness, he has not yet recovered dash his illness. वो अभी तक ही हैज मतलब वो हुए नहीं थे, क्या जो वो बी-, बीमार था वहाँ से वो रिकवर नहीं कर पा रहे थे, तो क्या हो जाएगा? From his illness, he has not yet recovered from his illness, वो अभी तक रिकवर नहीं हुआ है उसका इलनेस, उसका वो जो उसका तबीयत खराब है वहाँ से वो अभी तक रिकवर नहीं कर पाए हैं, तो यहाँ पर हो जाएगा फ्रॉम हिज इलनेस। नेक्स्ट है I have brought the book dash fifty rupees, I have brought, I have bought the book dash fifty rupees. मैं बुक खरीदे थे, मैंने ये बुक खरीदा था कितना रुपया में? फिफ्टी रुपीज़ में। तो यहाँ पर सही आंसर क्या हो जाएगा? The I have bought the book क्या विथ फिफ्टी रुपीज़, मतलब फिफ्टी रुपीज़ देकर ये बुक मैं खरीदा था, तो यहाँ पर सही आंसर हो जाएगा विथ। नेक्स्ट है I am dash of music, I am dash of music, ये भी पहले एक बार पूछा गए थे, वैसे ही आंसर है। यहाँ पर हो जाएगा मैं म्यू-, म्यूजिक पसंद करता हूँ, तो क्या हो जाएगा? I am fond of music, fond of music. Next है he, he has cut his finger dash a knife, he has cut his finger dash a knife, वो एक फिंगर काटे थे डैश क्या उसका डैश ए नाइफ, मतलब नाइफ मतलब होता है कि चाकू, उसका चाकू से वो उसका आ-, हाथ का जो उंगली है वो काट दिए थे, तो क्या हो जाएगा? With a fi-, with a knife, with a knife, knife के द्वारा वो एक, अ, नाइफ के स-, नाइफ मतलब होता है कि चाकू, चाकू के द्वारा वो एक उसका जो हाथ का जो उंगली था वो काट दिया था। उसके बाद है Gitanjali was written dash Rabindranath, Gitanjali written, Gitanjali was written dash Rabindranath, Gitanjali written मतलब लिखे थे किसके द्वारा? रविंद्रनाथ के द्वारा, तो द्वारा का सही आंसर क्या हो जाएगा? बाय, तो यहाँ पर सही आंसर हो जाएगा by. Gitanjali was written by Rabindranath. Next और आज का आखिरी क्वेश्चन है he will arrive dash ten A M, he will arrive वो पहुंचेगा डैश ten A M. हमेशा याद रखना कि टाइम के आगे क्या होता है, ओवर की इन की ऑन की एट। टाइम के आगे हमेशा एट होता है, एट। तो यहाँ पर सही आंसर हो जाएगा he will arrive at ten A M, वो दस बजे पहुंचेगा। तो ये था आज का मोस्ट इंपॉर्टेंट बीस preposition. फ्रेंड्स, अगर वीडियो अच्छा लगे तो ज़रूर लाइक कर दीजिएगा और चैनल पर पहली बार आए हैं तो सब्सक्राइब जरूर कर दीजिएगा। मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में। Thank you.